टीम इंडिया के फाइनल में पहुशने के बाद योगी सरकार ने बड़ा एलान कर दिया है योगी सरकार ने तेज गेन बाद मुहम्मद श्यामी को तोफ़ा दिया है योगी सरकार मिनी स्टेडियम बनाने जा रही है इसके लिए अम्रोहा जिला प्रशासन ने जमीन को भी चिनहित कर दिया है दियम राजिश त्यागी के मताबिक शासन को इसका प्रस्ताव भीश दिया गया है वाल्ड कप क्रिकेट में शांदार प्रदशन करने वाले मुहमद शामी को उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने तोफा दिया है अम्रोहा जिला प्रदेशन की ओर से मुहमद शामी के गाउं सहसपूर अली नगर में स्टेडियम बनाने का निर्देश दिया गया है जिसके बाद डियम राजिश त्यागी के निर्देश पर मुख्य विकास अधिकारी अम्रोहा ने अपनी टीम के साथ मिलकर अज गाउं सहसपूर अली नगर पहुँचकर मुहमद शामी के गाउं में स्टेडियम के लिए जमीन की तलास शुरू कर दी है डियम राजिश त्यागी ने जानकारी देते हुए बताए कि मुहमद शामी के गाउं में बनने वाले स्टेडियम के लिए लूटनी की पwnेज़ और दो कर दो कसा में लूट बीक्राइबंकल प्रिस लिए रहें? मी घंचिन के मनले सीस में लूट फ़्हा को नित्ताब चूशनु आपक प्रस्ताओं को बीजों हो प्रस्ताओं को मीज़रें में योगी सरकार ने हर गाउं में मिनी स्टेडियम बनाने की पहल की थी। मैदान में उपें जिम समेट अन्य विवस्थाएं भी दी जानी है। जिससे की खिलाड़ी वहाँ अभ्यास कर सके। वाल्ड कप में शांदार प्रदर्शन करने वाले गेंदबाज मोहमद शामी के गाउं में इसी के तहट मिनी स्टेडियम बनाने का फैसला किया गया है। तेज के इनबाज मोहमद शामी ने न्यूजिलैंड के खिलाब साथ विकेट चटका कर भारत के फाइनल मैच में पहुशने का रास्ता सौफ कर दिया था। इस शांदार प्रदर्शन पर प्यम मोध दिया जाएगा। डियम ने बताए कि है मेनी स्टेडियम जिला मुख्याले से 9 किलो मीटर और हाइवे से 2 किलो मीटर की दूरी पर होगा। मैदान के लिए 1.092 हेक्टियर जमीन चिन हिद की गई है।